तो आज की इस वीडियो की शुरुआत हम एक मोटिवेशनल थॉट से शुरू करेंगे कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर और मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग कभी थक कर मत बैठिएगा, हमेशा अपने एग्जाम की तैयारी करते रहिएगा और आप किसी चीज़ में अगर आप अच्छे से तैयारी करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, चाहे आपका एग्जाम हो या फिर नौकरी हो या फिर आपके करियर में कुछ भी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की ये जो वीडियो है ये हिस्ट्री की महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो पिछले कई सारे वीडियो में मैंने आपको बता रखे हैं, तो उसका मैंने पूरा का पूरा महासंग्राम तैयार कर लिया है ताकि आप सिर्फ एक वीडियो देखकर अपने एग्जाम की तैयारी कर सके और एग्जाम देकर आ सके और आपको सारे के सारे क्वेश्चन उसी में से मैच कर सके। तो इसी के हिसाब से वीडियो तैयार की गई है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। अगर आपकी परीक्षा हिस्ट्री है तो गारंटी मेरी है आपको पास कराने की, बस आपके पास एक कंडीशन है, वो कंडीशन ये है कि जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा उसका उत्तर, उत्तर तैयार करके जाइएगा बस, ठीक है। तो चलिए आप लोगों के समस्त मैंने एक मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर भी प्रस्तुत किया जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है, ताकि आपको आइडिया लगेगा कि इस बार 2023 और 24 के सेशन में किस प्रकार का हिस्ट्री का पेपर आ रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और बाकी और भी आगे क्वेश्चन है, इन सभी जो इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए इन सभी का उत्तर मैंने आप सभी के लिए तैयार किया है, जो कि आगे आपको देखने को मिलेगा। देखिए जो जो इस मॉडल पेपर में क्वेश्चन है, ठीक है, इन सभी का उत्तर नीचे आपको दिया गया है पीडीएफ, ठीक है। ये पीडीएफ करीब करीब 18 पेज में है और इसमें इतने टॉप लेवल के क्वेश्चन है क्योंकि एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो इस वीडियो से बाहर का आएगा, बस इतना समझ लीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं, पहले जान लेते हैं कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में आने की एक्सपेक्टेशंस है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन भैया है आज की इस वीडियो का अतिलघुत्तरीय का कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको आपको जानना ही चाहिए। वेद के बारे में पढ़ लेंगे, कितने वेद होते हैं आप सभी को मालूम अच्छे कितने वेद होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन कि ऋग्वैदिक आर्यों की प्रमुख आजीविका क्या थी, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। हड़प्पा कहाँ स्थित है, बहुत ही बड़ा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, very very important question. Harappa की सभ्यता किसे कहते हैं, हड़प्पा किसे कहते हैं, हड़प्पा कहाँ पर स्थित है, इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि आपको ध्यान रखना है। हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, एक बार नहीं, जब जब भी परीक्षा होती तब तब ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेसोपोटामिया का क्या अर्थ है, मेसोपोटामिया कहाँ है, ये इसके बारे में इस तरह के क्वेश्चन आपको परीक्षा में मतलब देखने को मिलेंगे, मेसोपोटामिया से जुड़ा, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, हमेशा रिपीटेड वाला क्वेश्चन है, ठीक है, तो जरूर आएगा, ठीक है। मिस्र किस महाद्वीप में स्थित है, ये वाला क्वेश्चन आने की कम उम्मीद है, ठीक है, लेकिन मिस्र से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एटनवाद क्या मुख्य देवता बताइए, इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। इतिहास का जनक किसे कहा जाता है, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, वैसे भी आपको जानना चाहिए। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में है? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। हम्बुराबी की विधि संहिता में कितनी धाराएँ हैं या फिर हम्बुराबी की विधि संहिता के बारे में बताइए। पॉपुलर क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका है, तो इस बार भी आपकी परीक्षा में आने की पूरी पूरी उम्मीद है, ठीक है। जरूर प्रिपेयर करके जाएंगे इसका उत्तर। इन सभी का उत्तर नीचे जो पीडीएफ दिए हैं उसमें आपको भी मिल जाएगा शायद, ठीक है। और जिन भी प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलेगा उसको आपको गूगल पे, इंटरनेट पे सर्च कर लेना है, अगर आपने सीरीज या फिर क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी है तो, ठीक है। अब अगला प्रश्न है भैया कि वेदांग साहित्य पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, फिर संक्षिप्त परिचय दीजिए, यानी कि वेदों के बारे में आपको परिचय लिखना, कितने वेद होते हैं और उनके बारे में बेसिक परिचय लिखना बस, ठीक है। पॉपुलर क्वेश्चन आएगा पक्का, ठीक है। सिंधु सरस्वती सभ्यता का विस्तार से वर्णन कीजिए। सिंधु सभ्यता भी एक, ठीक है, सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कभी-कभी प्रश्न आ जाता, हमेशा नहीं रिपीट होता, तो आपके पास टाइम है तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर पढ़ लेंगे तो हो सकता है प्रश्न फंस जाए तो आपकी हेल्प ही हो जाए, ठीक है। अगला प्रश्न है सिंधु सरस्वती सभ्यता से ही है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया वैदिक संस्कृत के अंतर संबंध के बारे में बताइए, ठीक है। तो इनमें से एक क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना, हो सकता फंसी जाए, ठीक है। रामायण महाकाव्य में वर्णित नैतिक मूल्यों का संक्षिप्त परिचय दीजिए। आपके बीए फ़र्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का जो हिस्ट्री का पेपर होगा उसमें जो आ, मतलब कि महाकाव्य हैं जैसे कि रामायण हो गया, ठीक है, और महाभारत हो गया, इनसे जुड़ा एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा। एक रामायण से जुड़ा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, एक महाभारत से जुड़ा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो दोनों का परिचय आप लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे, रामायण के बारे में, महाभारत के बारे में, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है, ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया प्राचीन सभ्यताओं के उदय में नदी घाटियों का क्या योगदान, यानी कि जो सभ्यताएं उदय हुई हैं, ठीक है, प्राचीन पहले वाली सभ्यता बहुत सारी हड़प्पा की सभ्यता हैं, ठीक है, और वैदिक कालीन की जो सभ्यताएं हैं, ठीक है, या फिर मेसोपोटामिया की सभ्यता हैं, बहुत सारी सभ्यताएं हैं, ठीक है, तो उसमें नदी जो रही है उनका क्या योगदान है, नदी की जो घाटियाँ रही उनका क्या योगदान है, उसके बारे में लिखना पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। अगला भी पॉपुलर क्वेश्चन है भैया सुमेरियन सभ्यता के जिगुरत पर एक संक्षिप्त टिप्पणी। जिगुरत क्वेश्चन हमेशा आता, एक भी परीक्षा ऐसी छोटी नहीं है जो जिगुरत से जुड़ा प्रश्न ना आया हो परीक्षा में। जिगुरत से जुड़ा हमेशा प्रश्न फंसता ही फंसता है और गारंटी है इस बार भी फंसेगा। सुमेरियन सभ्यता के जिगुरत से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, श्योर के साथ हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नील नदी को मिस्र का वरदान क्यों कहा जाता है? ये भी प्रश्न हमेशा रिपीट होता, कोई भी परीक्षा ऐसी छोटी नहीं है जिसमें ये प्रश्न ना आया हो। ये क्वेश्चन हमेशा और हर साल और हर परीक्षा में, हर यूनिवर्सिटी में आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो नील नदी को मिस्र का वरदान क्यों कहा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका मैंने अच्छे से उत्तर आप सभी को पीडीएफ में बताया, जो कि आपको भी देखने को मिलेगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
कन्फ्यूशियस के बारे में क्या जानते हैं, ये भी कभी कभार आ जाता, हमेशा नहीं आता। आप दीर्घ उत्तर में देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन है भैया। तो सिंधु सभ्यता से जुड़ा क्वेश्चन एक एक आपको तैयार कर लेना, चाहे जो तैयार कर लेंगे, ठीक है। आए कोई भी सिंधु, ठीक है, सिंधु सरस्वती सभ्यता से जुड़ा एक उत्तर तैयार करेंगे, अगर इस प्रश्न दिखेगा तो वही उत्तर छाप देंगे बस, ठीक है। सुमेरिया सभ्यता मैंने आपको बता दिया कि एक प्रश्न फंसेगा सुमेरिया सभ्यता पे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। प्राचीन मिस्र के धर्म की प्रमुख विशेषताएं कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला कन्फ्यूशियस के जीवन वृत्त पर शिक्षा, मतलब जीवन वृत्त एवं जीवन परिचय दीजिए और उनकी शिक्षाओं के बारे में लिखिए, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि हमेशा नहीं रिपीट होता, लेकिन कभी कदार आ जाता है, तो पढ़ लेंगे तो आप लोगों के लिए प्लस ही पॉइंट रहेगा, मतलब कि ये प्रश्न एट्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन है, यानी कि उम्मीद है आने की, ठीक है। तो आप तैयार कर सकते हैं और बेटर ही रहेगा बेशक, ठीक है। तो इस प्रकार मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिए गए थे, जो जो मैंने बताया उनको फोकस करेंगे, उनको तैयार करेंगे तो आपको बहुत ही सफलता मिलेगी। देखिए अगला प्रश्न जो है, अब यहाँ पर आपको क्वेश्चन आंसर दोनों मिलेंगे, जैसे कि ऊपर जितने भी प्रश्न हैं लगभग लगभग का उत्तर नीचे मिलेगा। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रश्न हैं जिनका उत्तर मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ जो ऊपर मॉडल पेपर उसी के उत्तर नहीं है, और भी बहुत सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के उत्तर मिलेंगे, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन आपके भी ऊपर वाला मॉडल पेपर में पूछा गया था। चलिए ये वाला देखिए क्वेश्चन पहले, मिस्र को नील, ठीक है, का वरदान क्यों जहाँ कहा, क्यों कहा जाता है या फिर किस लिए कहा जाता है। चलिए मैं क्वेश्चन भी दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। जरा सा भी देख लीजिए, प्रश्न है कि नहीं, नील नदी को मिस्र का वरदान क्यों कहा जाता है, देख लीजिए क्वेश्चन वही है ना, और उत्तर आपके समस्त प्रस्तुत है, पढ़ लेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, मैंने आपको कई बार बता रखा है, ठीक है। मिस्र प्राचीन काल में कृषि प्रधान देश था। मिस्र जो था वो पहले कृषि प्रधान देश था, यहाँ पर चावल, रुई और गन्ने की खेती बहुत ही ज़्यादा होती थी। अब किस लिए ज़्यादा होती थी, क्योंकि यहाँ की जो ज़मीन थी ना प्राचीन काल में, ठीक है, मिस्र की ये बहुत ही उपजाऊ थी, बहुत ही अच्छी मिट्टी थी, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ये चावल, रुई और गन्ने का उत्पादन की जाती थी, खेती की जाती थी, ठीक है। और अगर आप लोग जरा सा भी खेती पे ना ना ध्यान दें, ठीक है, मतलब कि सॉरी एक मिनट, हाँ, ज, अगर जरा सा भी ध्यान से काम कर लिया जाए, मतलब कि खेती पर जरा सा ध्यान से काम कर लिया जाए, थोड़ा अच्छे से फोकस कर लिया जाए, तो आप वर्ष में दो फसलें पैदा कर सकते हैं, ठीक है, कठिन नहीं होता था, मतलब कि दो फसलें आप आसानी से पैदा कर सकते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ वर्षा नाम मात्र की होती थी, कहाँ पर, मिस्र में, ठीक, मिस्र में क्या होती थी, वर्षा बहुत ही कम होती थी, ठीक है। और प्राचीन काल में नील नदी में कभी-कभी बाढ़ आ जाती थी। वहीं पर मिस्र में एक नील नदी थी जिसका क्या नाम था, नील नदी, ठीक है। तो नील नदी में क्या होता था, कभी-कभी बहुत ही बाढ़ आ जाती थी, ठीक है। तो उस बाढ़ की वजह से क्या होता था, लोगों के खेत जो होते थे उसमें बहुत ज़्यादा पानी चला जाता था, ठीक है। तो पानी जाने के कारण वो लोग क्या होते थे, काफ़ी ज़्यादा उनको कष्ट होता था, ठीक है, और विपत्ति का सामना करना पड़ता था। और साथ-साथ इससे भूमि, मतलब कि नुकसान तो भाई कष्ट तो था, लेकिन उसके साथ-साथ भूमि की जो उर्वरता थी उसमें वृद्धि भी होती थी, ठीक है, ठीक है। इस वजह से, अ, मिस्र के आर्थिक जीवन में इस नदी का इतना महत्व हो गया कि इसे मिस्र की जीवन रेखा की संज्ञा दे दी गई, ठीक है। तो इस प्रकार मिस्र को नील नदी का वरदान कहा गया। तैयार कर देंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, अच्छा है, कई बार रिपीटेड है, ध्यान रखेंगे।
अगला है कि अफेरियन सैनिक व्यवस्था के बारे में आप क्या जानते हैं? ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। असीरिया के विश्व सभ्यता का क्या then है, ये भी उसी टाइप का है, कभी आता कभी नहीं आता, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग। अगला पॉपुलर क्वेश्चन जिस पे आपको फोकस जरूर करना है कि वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएं प्रचलित थी, तो चलिए थोड़ी जान लेते हैं परिचय। तो ऋग्वेद में जिन देवताओं की पूजा अर्चना यानी कि प्रार्थना पूजा एवं उनकी, ठीक है, स्मरण किया जाता था, ठीक है, जो स्तुतियाँ मिलती हैं वे प्राकृतिक तत्वों में निहित शक्तियों के प्रतीक है। वैदिक कालीन ऋषि संसार में विभिन्न प्राकृतिक शोभाओं को देखकर प्रभावित हुए हैं, वह उनसे नैसर्गिक शक्तियों का अनुभव करते हैं, ठीक है, यानी कि वो भगवान की प्रार्थना करके भगवान से मतलब कि उनको एक तरीके भगवान आराधना करने यानी कि पूजा अर्चना, ठीक है, करने से उनको एक तरीके से भगवान को उनको मतलब कि अंतर ध्यान में उनको दिखाई दिए, ठीक है, इसलिए वो उसी में जुटे रहते थे, ठीक है, पूजा पाठ में, ठीक है। और इसी तरह परिचय दिया गया, पूरा पढ़ लेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है परीक्षा में पिछले सालों में, तो ध्यान रखेंगे। उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, तो ध्यान से सुनेंगे, ऋग युग के, ध्यान सुनेंगे, ऋग वैदिक युग के पश्चात के काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऋग्वैदिक के पश्चात उसके बाद का जो काल आया है उसे हम उत्तर वैदिक युग कहते हैं। ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद की संरचना की गई थी, किंतु उत्तर वैदिक काल में शेष तीन वेद जैसे कि सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, इन सभी का, ठीक है, इनमें जो अथर्ववेद में या फिर यजुर्वेद में ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण ग्रंथों, उपनिषदों एवं आरण्यकों की रचना की गई है इन वेदों में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ऋग्वैदिक काल में सिर्फ ऋग्वेद जो है इसी की रचना हुई थी और बाकी के जो तीन वेद हैं यानी कुल मिला के चार वेद होते हैं, ठीक है। तो चार वेद में पहला जो आ, मतलब वेद है जिसका नाम है ऋग्वेद, इसकी जो रचना है वो, ठीक है, ऋग्वैदिक काल में हुई और बाकी के जो साम, यजुर और अथर्ववेद है इनकी जो रचना है वो उत्तर वैदिक काल में हुई। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तैयार कर लेंगे, हेल्पफुल है, कई बार आ चुका है। अगला है कि महाकाव्य काल की नैतिक दशा कैसी थी, ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, तो इस पर जरूर फोकस कर लेना है, ठीक है। तो ध्यान से इसका उत्तर पढ़ेंगे कि भैया महाकाव्य काल में नैतिक मूल्यों पर कितना बल दिया जाता था, इसका पता हमें, ठीक है, तत्युगीन महाकाव्यों रामायण एवं महाभारत से चलता है, ठीक है। यानी कि महाभारत और रामायण की कथा सुन के या फिर उनको देखकर हमें पता चलता है कि नैतिक मूल्यों पर कितना बल दिया गया है, कितना उसके लिए मतलब स्ट्रोंग, ठीक है, प्रयास किया गया है, ठीक है। तो रामायण में आदर्श समाज की स्थापना हेतु व्यक्ति के पारस्परिक संबंधों में नैतिक मूल्यों की महत्ता पर विशेष बल दिया गया है।
उस समय सत्य आचरण एवं कर्तव्य पालन को अनिवार्य माना जाता था। मतलब कि जब रामायण लिखी गई, जब रामायण में जो बताया गया उसमें सबसे पहले आपको सत्य बोलना है और सभी के साथ जो आपका आचरण हो अच्छे से होना चाहिए और जो आपको नियम कानून, जो आपको दिशा निर्देश या फिर आपको जो भी हुक्म मिला है उसका आप पालन करेंगे, यानी कि कर्तव्य का आपको पालन करना महत्व और अनिवार्य माना गया है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। महाकाव्य की नैतिक दशाओं के अंतर्गत ये बताया गया है कि वहाँ पर कुछ चीज़ें होती जिस पे बहुत ज़्यादा विशेष बल दिया जाता था। पहले तो भैया आपको सत्य सत्य बोलना है और सभी के साथ एक अच्छा आचरण के साथ प्रस्तुत होना, अच्छे आचरण से रहना है। और किसी भी कर्तव्य है, आपको कोई कार्य दिया गया है, फिर आप किसी कर्तव्य के पालन के अंडर में आए हैं तो उसका आपको पालन करना पड़ेगा ईमानदारी से, सत्यता से। ठीक है, तो यह सब चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी। इसमें पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड है, ध्यान रखेंगे। सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके भी बारे में भी आपको जानना जरूरी है। ठीक है, कभी कदार ये भी आ जाता है, तो ध्यान से सुनेंगे। हड़प्पा संस्कृत का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंधु घाटी में था। यहीं से इसका विस्तार दक्षिणी और पूर्व की ओर हुआ। इस प्रकार हड़प्पा संस्कृत के अंतर्गत पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर के सीमांत भाग भी सम्मिलित हैं। किसमें? सिंधु सभ्यता के विस्तार में। ठीक है, सिंधु सभ्यता में। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे और इसके बारे में क्षेत्रफल के बारे में भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो कि बारह लाख निन्यानबे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैला है। इस बात को ध्यान रखेंगे, इसका क्षेत्रफल इतना ही है। ठीक है, किसका? किसका? सिंधु सभ्यता का याद रखेंगे। ठीक है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला भी प्रश्न है भैया कि सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार की थी? ठीक है, तो सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीपों में प्रथम नागरिकरण का प्रतिनिधित्व करती थी। जनसंख्या का घनत्व, आर्थिक, फाइनेंशियल, पैसे रुपये, ठीक, गतिविधियां, तकनीकी टेक्नोलॉजी, प्रगति, उन्नत व्यापार एवं वाणिज्य तथा नगरों और व्यवस्थित रूप में होना आदि शहरीकरण की विशेषताएं हैं जो हड़प्पा सभ्यता में उपस्थित थी। यानी कुछ चीज़ें होती जैसे कि शहर वाले लोग क्या होते हैं, अमीर होते हैं, उनके पास अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी होती है, कोई काम आसानी से कर लेते हैं, मतलब कि मेहनत नहीं करना पड़ता और अपने व्यापार को बढ़ा लेते हैं, गाड़ी ले लेते हैं। ठीक है, तो ये जो सुविधाएं हैं ये क्या कहाँ होती थी? नगरों में होती थी, शहरों में होती थी। लेकिन ये जो सारी फैसिलिटी हैं ये जो हड़प्पा की सभ्यता थी उसमें भी उपस्थित थी, ना कि शहर में ही। तो वही कहा जा रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में भी उपस्थित थी। ठीक है, तो इस प्रकार इसके बारे में परिचय लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न, पूरा उत्तर तैयार कर लेंगे। ठीक है।
अगला प्रश्न जो कि ऊपर पूछा गया था मॉडल पेपर में, देखिए ये यही प्रश्न पूछा गया था कि प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के लिए पुराणों का महत्व, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके एग्जाम के लिए तैयार कर लेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। ऐतिहासिक स्रोत के रूप में हड़प्पा पुरास्थल का महत्व, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। वैदिक कालीन प्रमुख नदियों का परिचय, ठीक है, और ये भी काफ़ी हेल्पफुल और टॉप लेवल का क्वेश्चन है। ऋग्वेद में बयालीस नदियों का वर्तमान में होने का उल्लेख मिलता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऋग्वेद में बयालीस नदियों का वर्तमान में उल्लेख मिलता है कि भैया बयालीस नदियाँ थी, ठीक है, जबकि चालीस अन्य नदियों के नाम भी प्राप्त हुए हैं। नदियों में सरस्वती, सिंधु और अनेक बार उल्लेख हो उल्लेख होता है। सरस्वती को नदी तमाम नदियों में श्रेष्ठ भी कहा जाता है, ठीक है। ये नदी उस काल में समुद्र में गिरती थी सरस्वती के साथ साथ, ठीक है, दृषद्वती नदी के भी अनेक उल्लेख प्राप्त होते हैं, ठीक है। इसकी पहचान आज चैतांग नदी से करते हैं, जो थानेश्वर हरियाणा के पास हरियाणा के पास पूर्व में बहती है, ठीक है। सिंधु इस काल की सबसे महत्वपूर्ण नदी थी जो परावत सागर, अरब सागर में गिरती थी। इसके अतिरिक्त गंगा नदी एक बार प्रत्यक्ष एवं एक बार अप्रत्यक्ष उल्लेख मिलता है इसका, ठीक है, कहाँ वैदिक काल में, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, लेकिन तीन नदियों का ज़्यादा बार उल्लेख किया गया है जो कि आपको बताया मैंने, ठीक है। अगला भी क्वेश्चन कभी आता कभी नहीं आता, हमेशा नहीं रिपीट होता, तो आप चाहें तो पढ़ सकते, इग्नोर भी कर सकते बेशक। पिरामिड के बारे में भी हमेशा नहीं आता, लेकिन पिरामिड से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर फंस जाता है, तो जरूर फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। गीजा के पिरामिड मिस, ठीक है, मिस्री काल की अमूल्य निधि है। यहाँ के एक पिरामिड की ऊंचाई जो है वो 480 फीट है और इसकी एक भुजा 775 फुट लंबी है। यह तेरह एकड़ भूमि में बना है। इसमें ढाई ढाई टन भार के तेईस लाख पाषाण खंड लगे हैं। ये इतनी चातुर यानी कि इतनी होशियारी और चतुरता से जोड़ा गया है कि कहीं कहीं तो जोड़ की चौड़ाई एवं इंच के हजारवें भाग से भी कम है। मतलब कोई भी बता नहीं सकता कि कहीं पर जोड़ है, कि कोई मान लीजिए जैसे कि घर कोई बनाता तो एक ईंटा हो गया तो उसमें जोड़ लगता तो दूसरा ईंटा जोड़ता है ना, इसी तरह बहुत सारे ईंटें जुड़ते हैं ना, तो उसमें कोई नहीं बता सकता कि यहाँ पर जोड़ भी है, ठीक है, पत्थरों में। तो इस प्रकार और ऐसे पिरामिड बनाए गए हैं, ठीक है। तो ठीक है, अखनाटन ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन मिस्र नील नदी ये महत्वपूर्ण, जो कि मैंने ऊपर बता ही दिया कि मिस्र में नील नदी ये अच्छा महत्वपूर्ण प्रश्न है। गीजा पिछले साल में क्वेश्चन आया था, इस बार नहीं देखने को मिला, गीजा पिछले साल आया था, ठीक है क्वेश्चन। वैदिक युगीन सिक्के के बारे में भी पढ़ लेंगे, ये भी क्वेश्चन फंस जाता है, ठीक है। ठीक है, रिफक्स किसे कहते हैं, कभी कदार आता है। हम्बुराबी जो कि हमेशा रिपीट होता है, हम्बुराबी के बारे में जरूर पढ़ के जाएंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है जो कि ये, ठीक है, ठीक है, एमोराइट वंश का छठा शासक हम्बुराबी था, जिसने लगभग बयालीस वर्षों तक शासन किया, इस बात को ध्यान रखें। वो अपने युग का महान विजेता और महान शासक और महान राजा था। उसने अपने पराक्रम और सैन्य बल से मेसोपोटामिया का एकीकरण किया। उसके बाद उसने एलम तथा अफेरिया फख्तफाली राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। ठीक है, वह एक कुशल शासक और संगठनकर्ता भी था। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। अगला भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन जो कि आपको वैसे भी जानना चाहिए, चीन की दीवार, जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और चीन की दीवार सबसे लंबी दीवार है, आप सभी को मालूम है और क्वेश्चन भी आता है इतिहास में, तो ध्यान रखेंगे। ठीक है, हमेशा आता है। लौ, ठीक है, लाओत्से कौन थे, ये भी पिछले साल आया था, इस बार नहीं आया। दुंगी भी बहुत कम देखने को मिला क्वेश्चन। मेसोपोटामिया जो कि पॉपुलर क्वेश्चन जो कि आप जानते हैं, मेसोपोटामिया जिसे 1918 ईस्वी में इराक की संज्ञा दी गई। दक्षिण पश्चिम एशिया का दजला फरात और इसकी सहायक नदियाँ द्वारा सिंचित भूक्षेत्र है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, मेसोपोटामिया शब्द दो नदियों के मध्य के प्रदेश से अभिप्रेत है, जिसमें दजला फरात नदियों की संपूर्ण घाटी समाविष्ट है। मेसोपोटामिया शब्द यूनान मेसोस एवं पोटामस शब्द के योग से बना, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। हड़प्पा संस्कृत के निर्माता कौन थे, जो कि आप पढ़ेंगे तो आपको उत्तर मालूम पड़ जाएगा। कई बार रिपीटेड ये भी क्वेश्चन है। लेखन की प्राचीनता इतना महत्वपूर्ण है, सतमान भी इतना महत्वपूर्ण है। अभिलेखों के प्रकार ये जरूर तैयार कर लेंगे, हंड्रेड परसेंट फंसने वाला क्वेश्चन है, इस पर जरूर फोकस करेंगे। ठीक है, सिंधु घाटी के धर्म पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता है, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके, वैदिक कालीन राजा की स्थिति, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, इसको भी तैयार कर लेंगे। वैदिक कालीन शिक्षा की व्यवस्था कैसी थी, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है। मोहनजोदड़ो से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा, जरूरी नहीं कि यही फंसेगा, लेकिन एक फंसेगा जरूर। ठीक है, मृत भांडों का ऐतिहासिक महत्व ये कभी कदार आता है। नालंदा विश्वविद्यालय जो कि हमेशा रिपीट होता है, जिसके बारे में आपको पढ़ के जाना ही जाना है। ठीक है, शिक्षा के केंद्र के रूप में इसका उदय 450 ईस्वी में हुआ। गुप्त राजाओं की प्रेरणा से इसने एक प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र के रूप में ख्याति प्राप्त की। इसकी स्थापना कुमारगुप्त ने की थी। नरसिंह बालादित्य एवं बुद्धगुप्त के इसके उत्थान में सहयोग में, मतलब कि काफ़ी लोगों के सहयोग में नरसिंह और बुद्धगुप्त के सहयोग में कुमारगुप्त ने इसकी स्थापना की थी और इसका उदय जो है वो 450 ईस्वी में हुआ था, इस बात को ध्यान रखेंगे। और ये एक विश्वविद्यालय था जिसमें बाहर विदेश से लोग पढ़ने आते थे, पूरे वहाँ पर पूरी जानकारी दी गई, पढ़ लेंगे। ये प्रश्न हमेशा आता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक है, ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है। ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। अगला इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। ठीक है, और वेद के बारे में आएगा जो कि मैंने आपको बता ही रखा, पॉपुलर क्वेश्चन है ही। ठीक है, ओके। और वैदिक काल किसे कहते हैं, ये भी कई बार आ चुका है, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। और वैदिक कालीन नारियों की स्थिति, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको जरूर तैयार करके जाएँगे। वैदिक काल में कन्याओं का विवाह युवावस्था में यानी कि बहुत ही कम उम्र में, उम्र में कर दिया जाता था, ठीक है, जिससे उनको शिक्षा दीक्षा नहीं मिल पाती थी। आश्रम व्यवस्था ये भी कई बार प्रश्न आ चुका है, पुरुषार्थ में ये भी कई बार आ चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, आपको इस पीडीएफ को, इसमें दिए गए क्वेश्चन को तैयार करने में मुझे लगता है ज़्यादा समय नहीं लगेगा, लेकिन थोड़ा बहुत तो लगेगा। लेकिन अगर आप पढ़ के जाएंगे तो आप पचहत्तर में से मुझे पूरी उम्मीद है कि आप पचास आठ नंबर जरूर लेकर आ पाएंगे, ठीक है। कम से कम पचास से आठ तो ले ही आएंगे, ठीक है। बाकी ये पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, तो डाउनलोड करके आप तैयारी कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।